जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GS की पाठशाला में। दोस्तों ये सामान्य भूगोल यानी कि ये दोनों ही है इसमें, इंडियन और वर्ल्ड ज्योग्राफी दोनों है इसमें, ठीक है। पहले हम Indian Geography पढ़ रहे हैं, बेसिकली इसका ये तीसरा पार्ट है, तीसरा वीडियो है। इसके पहले दो वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड हैं चैनल पर, देख लीजिए आप उसको, एक सीक्वेंस में देखेंगे तो मज़ा आएगा देखने में, चीज़ें याद भी रहेंगी, ठीक। ये आपको यूपीपीएससी जो पीसीएस का एग्ज़ाम है वो, RO_ARO री एग्ज़ाम, ठीक है, जूनियर असिस्टेंट, वीपीओ, ये सभी के लिए महत्वपूर्ण है। इसके अलावा भी किसी भी स्टेट की आप पीएससी दे रहे हैं, किसी भी स्टेट की पीएससी हो, वन डे एग्ज़ाम्स हो, सभी के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। 2025 में जो एग्ज़ाम देंगे उनके लिए भी महत्वपूर्ण है, तो क्योंकि ये जीएस का पार्ट है, जीएस का पार्ट बदलता नहीं है, ठीक है। तो आप इसको देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कर दीजिए। आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं यार, तो प्लीज़ थोड़ा सा, अ, मोटिवेट करिए, बस उसको थम्स अप वाला जो है उसको दबा दीजिए, ठीक है, और शेयर कर दीजिए दोस्तों में, ठीक है, सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके पहले जो दो वीडियोज़ हैं उसमें हमने, अ, भारत का जो सामान्य परिचय है, उसका जो भौतिक विभाजन है वो सब पढ़ लिया है, राजनीतिक प्रशासनिक जो विभाजन है उस वो सब हमने लगभग लगभग कंप्लीट कर लिया है। आज हम जो पढ़ेंगे उसमें कुछ पार्ट रहेगा राजनीतिक प्रशासनिक विभाजन, फिर भारत की जो जनजातियां हैं, प्रजातियां हैं वो, ठीक है। तो हम आज इस वीडियो को शुरू करते हैं। राजनीतिक प्रशासन, राजनीतिक और प्रशासनिक जो विभाजन है वो पढ़ेंगे। कुछ जो द्वीप हैं, राज्य हैं, उनके बारे में कुछ विशिष्ट तथ्य जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है, जो परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो चलिए इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों में, ठीक है। शुरू करते हैं इस वीडियो को फटाफट, ठीक है। इसमें हम श्रीहरिकोटा के बारे में अभी शुरू करते हैं, ठीक। मैंने बताया कि अभी जो हमने पढ़ा है उसमें प्रशासनिक और राजनीतिक और प्रशासनिक विभाजन भी देखना है, तो उसमें कुछ कुछ चीज़ें हम इसमें थोड़ा बीच बीच में डिस्टर्बेंस है, ठीक है, इसलिए वीडियो को पॉज कर दे रहा था मैं, ठीक। चलिए देखते हैं, श्रीहरिकोटा द्वीप के बारे में जानते हैं, क्या चीज़ खास है इसके बारे में। तो ये भारत का प्रक्षेपण, उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र है। ये सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र इसको भी कहा जाता है, याद रखिएगा। पुलिकट झील जो है ये बहुत पूछा जाता है, बंगाल की खाड़ी में उसको ये उससे अलग करता है, पुलिकट झील को बंगाल की खाड़ी से अलग करता है, ये पृथक करता है। तो याद रखिएगा, इस तरीके के प्रश्न बन सकते हैं, ठीक, महत्वपूर्ण है। अवस्थिति इसकी आंध्र प्रदेश में पुलिकट झील के किनारे, ठीक, याद रखिएगा श्रीहरिकोटा द्वीप के बारे में, ठीक है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह के तीन द्वीपों के नाम परिवर्तन हुए थे, ये मतलब याद रखिए, वैसे नहीं लेकिन हाँ पूछा जा सकता है किसी भी तरीके से, तो ध्यान रखिएगा इसको। जैसे ये रॉस द्वीप का नाम नेताजी सुभाष चंद्र रखा था, पुराना इसका नील द्वीप को शहीद द्वीप कर दिया था, और हैवलॉक को स्वराज द्वीप, ठीक, याद रखिएगा। अरब सागर के कुछ द्वीप समूह हैं, उनको याद रखिएगा।
बेसिकली लक्षद्वीप है। लक्षद्वीप अभी बहुत चर्चा में रहा था, ठीक है, याद रखिएगा। मालदीव और लक्षद्वीप का जो चल रहा था, जो काफ़ी मतलब कंट्रोवर्सी एक तरीके से, ठीक, पर्यटन को लेकर के, तो वो लक्षद्वीप के बारे में जानिए कैसे क्या क्या है। देखिए लक्षद्वीप की अवस्थिति आपको पता है कि अरब सागर में है, केरल के मालाबार तट के समीप है। लकादीव, मिनिकाय और अमीनी द्वीप, इसका पूर्व नाम ये रहा है। वर्तमान नाम ये जो दिया गया है लक्षद्वीप, ये उन्नीस सौ तिहत्तर से है। विस्तार देखिए इसका क्षेत्र अरब सागर में केरल कोच्चि तट से लगभग 119 से 238 नॉटिकल माइल की दूरी पर ये विस्तृत द्वीप, द्वीपों का एक तरीके से समूह है और बहुत छोटा है। लगभग अगर देखा जाए तो ये 32 स्क्वायर किलोमीटर में ही ये पूरा सिमट जाता है, ठीक। ये देखिए दिया हुआ है यहाँ पे, इसका क्षेत्रफल दिया हुआ है, द्वीपों की संख्या यहाँ पे 36 ही है, ठीक है। 9 डिग्री चैनल ये बहुत पूछा जाता है, मिनिकाय को लक्षद्वीप से, ये एम एल ऐसे करके याद रखिएगा, ठीक है। एट एम एम और मिनिकॉय और ये मालदीव को अलग करता है, और नाइन एम एल या एल एम कर सकते हो आप, लक्षद्वीप को मिनिकॉय से अलग करता है, ठीक है। इस तरीके से याद रखिएगा, ये ये बहुत पूछा जाता है, ये मैचिंग में बहुत आता है ये, ठीक है। मिनिकॉय जो है लक्षद्वीप का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है, ठीक है, मिनिकॉय याद रखिएगा। करवत्ती यही राजधानी है, ये, ये भी इस द्वीप है, ये, ये भी एक द्वीप का ही नाम है करवत्ती, जो कि इसकी राजधानी है यहाँ पे, ठीक है। एंड्रॉट या एंड्रॉथ लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है, कौन सा है ये, ये याद रखिएगा, एंड्रॉथ या एंड्रॉट, महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। देखिए महाराष्ट्र में कुछ द्वीप हैं, जैसे सालसेट द्वीप। सालसेट द्वीप जो मुंबई है, ये मुंबई और थाने नगर में इसी द्वीप पर ही बसा हुआ है, ये सालसेट द्वीप है ये, ठीक, याद रखिएगा इस चीज़ को। पश्चिमी तट पर स्थित है ये। एलिफेंटा द्वीप है, अगर आप कभी गेटवे ऑफ इंडिया गए हों तो वहाँ से बोट, ये स्टीमर वगैरह चलते हैं आपको जाने के लिए, वहाँ से आप जा सकते हैं। देखिए जाइएगा कभी आप लोग, ठीक है। भारत भ्रमण जरूर करिएगा आप लोग, चाहे आ, मतलब सेलेक्ट होने के बाद, कहीं सेटल होने के बाद जाइए, या वैसे भी मौका मिले कभी तो जाइए आप, घूमिए। भारत में बहुत कुछ है घूमने लायक। लोग विदेशों में जाते हैं घूमने, मुझे तो मतलब उनके ऊपर तरस आती है कि अरे अरे अपने पहले पहले अपने आप अपने देश को, अपने अपनी संस्कृति को पहले आप खोजिए, ठीक है, उसके बाद आप विदेशों में जाइए। विदेशों में जाते हैं आप डॉलर में पैसा खर्च करके आते हैं, क्या फ़ायदा है? आप अपने विदेश में जाइए, पर्यटन बढ़ाइए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी कहा है ये कि अपने पहले भारत में कम से कम साल में एक बार तो एक दो जगह जाइए आप घूमिए, ठीक है, तो वो ज़रूर करिए आप लोग, ठीक। अब तटीय द्वीपों की अवस्थिति देख लेते हैं। कुछ कुछ द्वीप हैं, जैसे पिरम द्वीप ये कहाँ है, खंभात की खाड़ी में है। भैसला द्वीप ये कहाँ है, काठियावाड़ तट पे है, ठीक है। बुचर करंजा क्रॉस द्वीप ये मुंबई के निकट है। खड़िया बेट तथा आलिया बेट ये कहाँ है, नर्मदा और तापी के मुहाने पे पूछा जाता है ये, ठीक है, महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। दीव बैदा नोरा पितरन करुणभार ये कहाँ है, कच्छ तट पे है, ठीक, तो याद रखिएगा।
नेत्रानी द्वीप पे कहाँ है? सेंट मेरीज आइलैंड दोनों अरब सागर के तट पे हैं, कहाँ पे? कर्नाटक में, ठीक है। न्यू मूर आइलैंड बहुत चर्चा में रहता है, ये याद रखना। बंगाल की खाड़ी में है बेसिकली ये, आपका बांग्लादेश और भारत के बीच में ये, इसमें कुछ विवाद भी रहता है न्यू मूर को लेकर के, ठीक। राजनीतिक और प्रशासनिक विभाजन अब हम देखते हैं यहाँ पे, मैंने बताया था ना कि अभी हम राजनीतिक विभाजन इसमें देखेंगे। तो देखिए 26 जनवरी 2020 से भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हो गए हैं। पहले ये 9 था, ठीक है, ये, ये 9 था कुछ दिन पहले, जब तक कि दो यूटीज़ को मर्ज नहीं कर दिया गया, दो बने और दो मर्ज कर दिए गए, यानी कि एक ही एक्स्ट्रा वो हुआ बस, मतलब कम ही हो गया एक तरीके से। जैसे अभी बताते हैं, भारत की जो राजधानी है वो नई दिल्ली है, ये सबको पता है, ठीक। राजनीतिक और प्रशासनिक विभाजन में देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से जो सबसे बड़ा राज्य है वो राजस्थान है, सबसे छोटा गोवा है, कुल राज्य पता है अट्ठाईस है। क्षेत्रफल की दृष्टि से केंद्र शासित प्रदेशों में अगर बात की जाए तो ये लद्दाख है, ठीक है, और सबसे छोटा जो है वो लक्षद्वीप है, बताया ना हमने बत्तीस स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है, इतना ही है बस। कुल केंद्र शासित प्रदेश जो है वो आठ हैं, कौन कौन से हैं वो सब आगे पता चलेगा आपको। ये राजनीतिक मानचित्र देख लीजिए, ये भारत का जो है बेसिकली जो विदेशी सीमा किस किस से साझा करता है, कितने किलोमीटर साझा करता है वो भी याद रखिएगा। जैसे कि पाकिस्तान से देखिए तैंतीस तेईस किलोमीटर, ठीक है, अफगानिस्तान से सबसे कम सीमा साझा करता है सिर्फ एक सौ छः किलोमीटर। सब सर्वाधिक अगर देखा जाए तो किससे ये करता है, साझा करता है तो बांग्लादेश से करता है। कितने किलोमीटर? लगभग चार हज़ार छियालीस किलोमीटर, ठीक है। आगे देखा, आगे आएगा इसमें। चीन का देखिए आप लोग, चीन से चौंतीस अठासी किलोमीटर, ठीक है, भूटान से छः सौ निन्यानवे, नेपाल से सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर, याद रखिएगा। ये देखिए बांग्लादेश से सर्वाधिक है, ठीक। तो ये प्रश्न शायद पूछा भी गया है और आगे भी हो सकता है पूछ लिया जाए, ठीक, तो याद रखिएगा। म्यांमार से सोलह सौ तिरालीस किलोमीटर। तटरेखा भारत की जो है समुद्री जो तट सीमा है वो कितनी है? लगभग सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर, ठीक है। ये यहाँ से लेकर के ये पूरा इधर से इधर इधर तक है ना, तो यहाँ तक पूरा ये इतना है, ठीक, याद रखिएगा इसको। चलिए देखिए क्षेत्रफल के दृष्टि से पांच बड़े राज्य कौन कौन से हैं, ये पूछे जाते हैं प्रश्न, क्रोनोलॉजी में लगाने को आ जाता है। तो सबसे बड़ा राजस्थान है, फिर मध्य प्रदेश है, फिर महाराष्ट्र है, उत्तर प्रदेश चौथे स्थान पर है। हालांकि इसका जो अगर जनसंख्या के मामले में देखें तो पहले स्थान पर है, ठीक। दो सौ चालीस नौ सौ अट्ठाईस ये याद रखिएगा, ठीक है, इसको ज़रूर याद रखिएगा, ठीक। फिर उसके बाद पाँचवें नंबर पे गुजरात आता है। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना, क्योंकि उसके बाद से हुई नहीं, ठीक है, दो हज़ार ग्यारह के बाद इक्कीस में होना था, कोरोना आ गया, वो डिले हो गया, अब ये सीधे मुझे लगता है छब्बीस सत्ताईस में ही होगी, उसके बाद उसके पहले नहीं होगी, ठीक है, तो ये याद रखना।
उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा राज्य है जनसंख्या, मैंने बता दिया आपको। उसके बाद महाराष्ट्र, बिहार, फिर पश्चिम बंगाल आता है, ठीक है, याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या भी याद रखिएगा, क्षेत्रफल भी याद रखिएगा, ठीक है, कितना शेयर करता है, जैसे कि जनगणना में मैंने बताया है, पहले भी बताया है कि सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत जो है जनसंख्या पूरे भारत की जनसंख्या का यूपी में निवास करती है, ठीक है, और seven point three three percent ही क्षेत्रफल शेयर करता है ये भारत का, ठीक है। भारत का जो कुल क्षेत्रफल है उसमें seven point three three percent है यूपी का, ठीक, तो याद रखिएगा। देखिए मध्य प्रदेश की सीमा को स्पर्श करने वाले राज्य कौन-कौन से हैं, पांच राज्य हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश की सीमा ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि मैं यूपी स्पेशल बता रहा हूँ इसलिए यूपी पे ज़्यादा फोकस है। बाकी अ-, अदर राज्य वाले ये देख लेंगे अपना कि कौन सा राज्य किसके, अ, किन किन राज्यों से सीमा साझा कर रहा है। तो जैसे ये हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, उत्तराखंड और दिल्ली, ठीक है। तो यानी कि टोटल नौ हो गए, आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है। आंध्र प्रदेश का देख लीजिएगा आप, ठीक है। तेलंगाना राज्य देखिए किस किस से साझा करता है, कर्नाटक का देख लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, छोड़ दीजिएगा इसको। जो इधर अपने जिस जिस स्टेट के हैं वो देख लीजिएगा अपना अपना। केरल और ये तमिलनाडु का देख लीजिए, ठीक है। पंजाब की सीमा देख लीजिए, ठीक। छत्तीसगढ़ का देख लीजिए, साझेदार राज्य, ठीक है। ये सेवन सिस्टर वाले देख लीजिए, सेवन सिस्टर्स, क्योंकि इसमें से प्रश्न पूछा जाता है। तो अरुणाचल है, असम है, मेघालय है, मणिपुर है, मिजोरम है, नागालैंड है, त्रिपुरा है। सिक्किम सेवन सिस्टर में नहीं आता है, ध्यान रखिएगा। कई बार कन्फ्यूज़न के लिए लोग, लोगों को लगता है कि सिक्किम भी आता है सेवन सिस्टर्स में, नहीं आता है, ठीक, याद रखिएगा। असम के जो सीमावर्ती राज्य हैं वो देख, देख लीजिएगा, ठीक है, महत्वपूर्ण नहीं है इसलिए मैं उसको आगे स्किप कर दे रहा हूँ, बहुत ज़्यादा उसमें समय, अ, वो करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस आप एक सरसरी निगाह से देख लीजिएगा बस, ठीक। जो आपका स्टेट है, चाहे वो राजस्थान, बिहार, यूपी, ठीक है, उत्तराखंड, एमपी या अदर जो स्टेट्स हैं, उनको ज़रूर अपना अपना याद रखिएगा, ठीक। अब राजस्थान में देखिए विशिष्ट तथ्य कुछ कुछ हैं भाई, थार मरुस्थल है वहाँ पे, बिल्कुल सही है, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा घना मरुस्थल है, ये पूछा जाता है ये, ठीक है, तो यही है थार मरुस्थल, ठीक। अनुमानतः जो है ये कितना वर्ष पुराना है, दस हज़ार वर्ष पुराना, ठीक है, तो ये याद रखना। चलिए देखते हैं, देखिए मणिपुर के बारे में कुछ विशिष्ट तथ्य हैं वो देख लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, बस ये चीज़ें याद रखिएगा। जैसे मैं जो चीज़ हाईलाइट कर रहा हूँ, जैसे ये लोकटक, ये याद रखिएगा, ठीक है। ये फुमडीज़ के लिए फेमस है, लोकटक झील पूछी जाती है, ये रामसर उसमें भी है और ये मीठे पानी की झील है ये, ठीक। और यहाँ पे संगाई हिरण पाया जाता है, ठीक है, जिसको डांसिंग डियर भी बोला जाता है, तो ये याद रखिएगा। जो महत्वपूर्ण है मैं उसको बता दे रहा हूँ आपको, ठीक है, जो परीक्षा के दृष्टिकोण से पूछा भी जाता है, ठीक, तो ये याद रखिएगा। अरुणाचल का याद रखिएगा थोड़ा सा, क्योंकि यहाँ ये जो सीमावर्ती राज, राज्य हैं जितने भी, उनसे कई बार प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। अब ये I F S R की जो रिपोर्ट आई थी 2021 में, उसमें ये 79.33% इसमें वनावरण है, ठीक, याद रखिएगा। सबसे ज़्यादा शायद मिजोरम में है, उसके बाद ये अरुणाचल में है, ठीक है। इसकी राजधानी ईटानगर, याद रखिएगा, ठीक।
चलिए, कर्नाटक के बारे में कुछ विशिष्ट तथ्य है तो याद रखिएगा, ये देख लीजिए, एक बार पढ़ लीजिए। मेन चीज़ ये है, ठीक है, सिलिकॉन स्टेट बोलते हैं इसको, ठीक। बेंगलुरु शहर को सिलिकॉन वैली के नाम से जानते हैं, तो जहाँ मैं स्टार मार्क लगाऊंगा उसको ज़रूर आप एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, आईटी पावर हब इसको बोला जाता है। यहाँ झारखंड ये और आंध्र प्रदेश, इनके जो कुछ कुछ फैक्ट्स हैं, जैसे ये भारत का कोहिनूर, ठीक, ये ध्यान रखना, ठीक है। जहाँ जहाँ मैं स्टार मार्क लगा रहा हूँ वो ज़रूर आप एक बार देखिएगा। विदर्भ महाराष्ट्र के बारे में कुछ कुछ दिया हुआ है, लातूर, ठीक है, ये महाराष्ट्र का ज़िला है। यहाँ पे भीषण भूकंप आया था 93 में, ठीक है, बहुत भयानक त्रासदी थी, ठीक, तो ये याद रखिएगा। भारत के केंद्र शासित प्रदेश देख लीजिए, क्योंकि इनसे प्रश्न पूछा जाता है। जम्मू कश्मीर लद्दाख ये 2019 में बना दिया गया था, आपको याद है। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन जो अधिनियम 2019 पारित किया गया था, उसके तहत जम्मू कश्मीर राज्य को दो यूटीज़ में बांट दिया गया था, ठीक, ये याद रखिएगा। यहाँ पे देखिए, ये जो दादरा नगर हवेली और दमन दीव, इनको एक कर दिया गया है, तो इसलिए पहले नौ थे, हो, ये थे नौ थे, नौ नहीं आठ ही थे, ठीक है। जब ये बना था मतलब उसके बाद ये हुआ था, यानी कि पहले लद्दाख और जम्मू कश्मीर जब बना तो नौ हो गए, ठीक है, ज़्यादा हो गए थे, ठीक है। अभी लेकिन याद रखिएगा, छोड़िए बाद में पहले क्या था वो छोड़िए, अभी ध्यान रखिएगा कि अभी आठ हैं, ठीक, कौन कौन से हैं वो उनके जगह और नाम थोड़ा सा याद रखिएगा, ठीक, कहाँ कहाँ है इनके सीमाएं वगैरह, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा मतलब महत्वपूर्ण वैसे नहीं है, लेकिन नाम तो याद रखिएगा कि कौन कौन से हैं आठ, ठीक। अंडमान निकोबार के बारे में कुछ कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट हैं, जैसे ये भारत का तीसरा सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है। सबसे जो महत्वपूर्ण है वो दस डिग्री जो उत्तरी अक्षांश चैनल है वो अंडमान द्वीप समूह और ये निकोबार द्वीप समूह के बीच में है ये, तो ये याद रखिएगा, पूछा जाता है ये, ठीक है। इसकी राजधानी पोर्ट ब्लेयर है। प्रमुख जनजातियाँ पूछी जाती हैं, जैसे ग्रेट अंडमानी, सेंटिनलीज, जारवे, ओंगे। अभी इस बार पहली बार ऐसा हुआ है कि वहाँ की जो जनजातियाँ हैं उन्होंने पहली बार वोट किया है, ये याद रखिएगा, ठीक है। अंडमान निकोबार के ध्यान रखिएगा, अभी जो ये इलेक्शन चल रहा है वोटिंग ज़रूर करिएगा आप लोग, वोट कास्ट करने ज़रूर जाइएगा आप लोग, ठीक। क्योंकि देखिए शिकायत करना और वोट न देना दोनों मतलब आप कंट्रोवर्सी कर रहे हैं आप, मतलब कॉन्ट्रास्ट पैदा हो रहा है एक तरीके से। तो आप शिकायत तभी करिए जब आप वोट देंगे, तो वोट देने ज़रूर जाइए, अपने वोट का अधिकार जो आपका है वो ज़रूर करिए आप, ठीक है। अगर वोट का अधिकार नहीं कर रहे हैं तो आप एक जागरूक नागरिक नहीं हैं, ठीक है। एक जागरूक नागरिक जो है, पढ़ा लिखा नागरिक जो है और अपने वोट के अधिकार को समझता है जो, वो ज़रूर जाता है देने। चलिए ठीक है, देखिए पूर्व अब ये दमन दीव और ये सारी चीज़ें हैं, इसमें बहुत ज़्यादा इसको तवज्जो देने की आवश्यकता नहीं है, एक बार बस देख लीजिएगा इसको, ठीक। चलिए बाकी जो सेंसस वाला जो वीडियो आएगा उसमें मैं सारी चीज़ें ये बता दूंगा आपको, ठीक।
नोट देखिए, नोट में क्या बोल रहे हैं, 26 जनवरी 2020 से भारत में 8 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश, ठीक, ये कब से? 26 जनवरी 2020 से। 26 जनवरी 2020 को दादर नगर हवेली तथा दमन दीव को का इनका विलय कर दिया गया था, वही बताया बताया मैंने ना, ये ध्यान रखना, दादर नगर हवेली और दमन दीव कर दिया गया, तो ये ध्यान रखना, ठीक। पुदुचेरी के बारे में देख लीजिए थोड़ा बहुत, ये महत्वपूर्ण है कि ये 4 जिलों में और अलग अलग जगह हैं, ये कराईकल है, पुदुचेरी है, यमन है, माहे है, अलग अलग राज्यों में पड़ते हैं ये, ठीक है, तो वो चीज़ ध्यान रखिएगा। चलिए देखिए लक्षद्वीप और ये मैंने बता ही दिया आपको। दिल्ली सबसे जो घना बसा जो यूटी है वो दिल्ली ही है, ठीक है, जनसंख्या की दृष्टि से ये सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है और यहाँ पर जनघनत्व तो भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। राष्ट्रीय राजधानी में सम्मिलित भाग कौन-कौन से हैं? तो राष्ट्रीय राजधानी ये 1985 से ये मतलब कॉन्सेप्ट ये बना है, अधिनियम बना था, उसमें देखिए कौन-कौन से राज्य हैं। तो हरियाणा के इतने ज़िले आते हैं, यूपी के इतने ज़िले आते हैं, लास्ट जो ऐड हुआ था इसमें शामली ऐड हुआ था, ठीक है, 8 आते हैं। देखिए यूपी का याद रखिएगा ज़्यादा, मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, हापुड़, ठीक है, बुलंदशहर, मुजफ्फरनगर और शामली, ठीक। 1 2 3 4 5 6 7, कितने हैं भाई? 7 ही हैं क्या? 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, 4 हो गया, 5 हो गया, 6 हो गया, 7 हो गया, 8 हो गया, हाँ 8 है ना, 8 ज़िले हैं, तो इनको याद रखिएगा। राजस्थान के 2 ही ज़िले हैं, अलवर और भरतपुर, ठीक। सबसे ज़्यादा अगर ज़िले पूछे तो किसके? हरियाणा के, 13 या 14 हैं शायद, गिन लीजिएगा आप इसको, ठीक है। भारत की प्रजातियां और जनजातियां, यहाँ से प्रश्न बहुत पूछा जाता है, भर भर के पूछा जाता है, तो थोड़ा सा ध्यान से इसको देखिएगा, ठीक। यहाँ से आप इसको थोड़ा सा मोर कंसंट्रेशन रिक्वायर्ड, ठीक। <laughs> चलिए देखिए भारत की जो मुख्य प्रजातियां हैं वो कौन-कौन सी हैं उसको देखिए, निग्रेटो, प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड, भूमध्य सागरी और नॉर्डिक मंगोलॉयड, ये प्रमुख प्रजातियां हैं, ठीक है। इनके कुछ-कुछ दिए हैं जो इनकी विशेषताएं और ये किस क्षेत्र में पाए जाते हैं, तो वो क्षेत्र याद रखिएगा। विशेषताएं तो आप बहुत ज़्यादा इतना ज़्यादा याद नहीं रख पाएंगे, याद रखने की ज़रूरत भी नहीं है, शायद ही कहीं पूछा गया हो, अदरवाइज़ एक बार रीडिंग कर लीजिएगा बस, बाकी कुछ नहीं, ठीक है। जैसे निग्रिटो और या निग्रो, इनके जो बाल वाल ये हैं सब घुंघराले होते हैं, ठीक है, कदनाटा होता है, त्वचा का रंग काला होता है। ये पाए कहाँ जाते हैं ये थोड़ा सा क्षेत्रफल, क्षेत्र, क्षेत्र के हिसाब से थोड़ा सा देख लीजिएगा आप। प्रोटो जो ऑस्ट्रेलाइड है वो मध्य भारत में पाए जाते हैं, ठीक, ये याद रखिएगा। मंगोलाइड जो है ये आपके जो उत्तर पूर्वी भारत है वहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना आप। अगर भूमध्य सागरी की बात करें तो पंजाब, राजस्थान, ये सब पश्चिमी उत्तर प्रदेश, ठीक, तो ये सब याद रखिएगा। कुछ कुछ जो क्षेत्र हैं वो महत्वपूर्ण हैं, उनको ज़रूर ध्यान रखिएगा। जैसे अब मैंगोलाइड का पूछता है कभी, है ना, तो आप नॉर्थ ईस्ट याद रखिएगा, लद्दाख वगैरह, ठीक है, पहाड़ी क्षेत्रों में। नॉर्डिक याद रखिएगा, ये जैसे पंजाब हरियाणा राजस्थान में नॉर्डिक वाले हैं, तो इनको ध्यान रखिएगा। बहुत ज़्यादा इसमें ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा समझना है, बस क्षेत्र, उनका क्षेत्र याद रखिएगा और नाम याद रखिएगा। भोटिया जनजाति, अब इनमें कुछ कुछ चीज़ें हैं पूछी जाती हैं, जैसे प्रमुख निवास स्थल ये भोटिया जो है यूपी और उत्तराखंड के तराई क्षेत्रों में मिलते हैं। ऋतु प्रवास पूछती हैं, तो ऐसे पूछा जाता है प्रश्न कि ऋतु प्रवास करने वाली जनजाति कौन सी है, तो वो है भोटिया, ठीक है। मंगोल प्रजाति से ये संबंधित है, भोट या भूटानी नाम से जाना जाता है इनको, तो ये याद रखिएगा। थारू के बारे में बहुत पूछा जाता है, ठीक है। ये मुख्यतः उत्तराखंड, उत्तराखंड के नैनीताल ज़िले में और उत्तर प्रदेश के गोरखपुर ज़िले में ये तराई क्षेत्र जो है उधर वाला, वहाँ पे पाए जाते हैं। ये ये हिंदू धर्म है। शोक पर्व के रूप में दीपावली को मनाते हैं, ठीक है। ये पूछा गया प्रश्न है कि कौन सी ऐसी जनजाति है जो कि दीपावली को शोक के रूप में मनाती है, तो थारू जनजाति है। संयुक्त परिवार की प्रथा रहती है और ये अपने आप को किरातवंशी मानते हैं, ठीक है। ये आपको चीज़ें जो हैं वो काम आएंगी यूपी स्पेशल जीएस फाइव में भी, ठीक, जहाँ पे जनजातियों का एक पूरा टॉपिक दिया हुआ है। गद्दी जनजाति ये पश्चिमी हिमालय की धौलाधर श्रेणी में हिमाचल प्रदेश और आपके जम्मू वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं ये, ठीक, याद रखिएगा ये। गोंड जनजाति ये गोंडवाना लैंड के मूल निवासी, ठीक है, ये बहुत जगह पाए जाते हैं, तो इसको बस थोड़ा सा याद रखिएगा कि गोंड जनजाति, ठीक। इनका जो प्रमुख व्यवसाय है वो मछली पकड़ना, स्थानांतरित कृषि, ठीक। ये बहुत कम वस्त्र पहनते हैं, महिलाओं में आभूषण पहनने का प्रचलन है, बड़े बड़े आभूषण पहने रहते हैं ये लोग। पशु बलि की प्रथा है, ये महत्वपूर्ण है, ठीक है। प्रमुख जनजातियाँ जो एरिया वाइज हैं देख लीजिए कहाँ कहाँ हैं, जैसे स्टेट वाइज, ठीक। देखिए अब ऊपर ये बकरवाल और चंपा, ये सब चांगपा, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में गद्दी गुज्जर, ठीक। ये उत्तराखंड में थारू जौनसारी बुक्सा भोटिया आपका। ये उत्तर प्रदेश में देखिए थारू भी है, अगरिया भी है, सहरिया है, पहाड़िया है, बहुत सारे हैं, ठीक है। झारखंड में देखिए संथाल मुंडा उरांव हो, बिहार में बैगा है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में देखिए मिसमी है, डाफला है, मिकिर है, बोडो है असम में। मेघालय में तो गारो खासी जयंतिया, ये तीन जनजातियाँ पाई जाती हैं। इन्हीं की पहाड़ियों के नाम पे यहाँ पे वो भी है, मतलब पहाड़ियों के नाम पे ही है। अगामी है, खासी है, लुसाई जनजाति भी हैं, कुकी भी हैं। अभी जो मणिपुर में जो विवाद चल रहा है वो कुकी जनजाति और अन्य जो है वो उनके उसमें चल रहा है ये, ठीक है। तो ये याद रखना आप। लुसाई हो गए, अलग अलग जगहों पे अलग अलग हैं, थोड़ा सा नाम याद रखिएगा। मान लो कुर्गी पूछ ले तो कहाँ के भैया, कर्नाटक के है, ठीक है, ये इस तरीके से, ठीक। इसमें देखिए कुछ फैक्ट दिया हुआ है। भारतीय संविधान में अनुसूचित जनजाति को परिभाषित नहीं किया गया है, तो ये महत्वपूर्ण है। कई बार सेंटेंस ऐसे पूछ सकता है कि अनुसूचित जनजातियों को परिभाषित किया गया है, ऐसे करके बोल देगा, तो आप क्या बताएंगे, तो वो बताएंगे कि सेंटेंस गलत है, वाक्य गलत है। संविधान के अनुच्छेद तीन, थ्री सिक्सटी सिक्स ट्वेंटी फाइव के अनुसार अनुसूचित जनजाति उन समुदायों को कहा गया है जो संविधान के अनुच्छेद 342 के मतलब अनुसूचित किए गए हैं, तो यानी कोई परिभाषा नहीं है, लेकिन जो 342 अनुच्छेद के अनुसार जिनको उसमें शामिल किया गया है वो अनुसूचित जनजातियां हैं, ठीक, ये ध्यान ध्यान रखिएगा, ये पूछा जा सकता है। बुक्सा जनजाति के बारे में देख लीजिए, बुक्सा ये अनुलोम प्रतिलोम विवाह, ठीक है, राजपूत वंश से संबंधित, ये याद रखिएगा, ठीक। ये संथाल के बारे में देखिए, संथाल विद्रोह ये भी हुआ था, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। संथाल परगना जो झारखंड से संबंधित है, इनका मुख्य आहार चावल है, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। ज़्यादातर बिहार, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल वगैरह में है ये, ठीक है। चलिए जौनसारी याद रखिएगा, जौनसारी विवाह बहुपति विवाह प्रथा है इसमें, ये उत्तर प्रदेश में है जौनसारी में, याद रखिएगा। उत्तराखंड में भी पाए जाते हैं, क्योंकि पहले यूपी और उत्तराखंड तो एक ही था, ठीक है, वो तो बाद में अलग हुआ। कोल जनजाति याद रखिएगा, ठीक है, इनके मुख्य व्यवसाय क्या है, कृषि है। कोरवा जनजाति, ठीक, तो इनके कुछ जो महत्वपूर्ण हैं वो जो बार बार पूछी जाती हैं उनको ज़रूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि जनजातियों से प्रश्न हमेशा पूछे गए हैं यूपीपीसीएस में, ROARO में, ठीक है, यूपी ट्रिपल एस सी के एग्ज़ाम में, तो थोड़ा सा याद रखिएगा। मुंडा जनजाति के बारे में देखिए, अब इनके प्रमुख त्यौहार कुछ हैं। सरहुल ये बहुत पूछा जाता है, सोहराई पूछा जाता है, कर्मा पूछा जाता है। सरहुल त्यौहार ये चैत्र मास में तृतीय शुक्ल के पक्ष में मनाया जाता है, ये फूलों का त्यौहार सरहुल होता है ये, ठीक है, मुंडा जनजाति का पूछा जाता है ये, झारखंड, पश्चिम बंगाल और ये सब, ठीक, ध्यान रखना। मंगनियार ये जनजाति ये राजस्थान के रेगिस्तान में पाए जाते हैं, बेसिकली ये इस्लाम धर्म है इनका, संगीत के लिए विख्यात रहते हैं, ठीक है, मंगनियार। खरवार जनजाति, ये खरवार पूछी जाती है, यूपी की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है। पहली कौन सी है ये आप कमेंट करके बताइए मुझे कि पहली जो यूपी की पहली सबसे बड़ी जनजाति, पहली मतलब प्रथम स्थान पर रहने वाली जो जनजाति है ये जनसंख्या के मामले में, ठीक है, ये दूसरी बड़ी जनजाति तो ये खरवार है, तो पहली कौन सी है भैया फिर बताइए आप कमेंट करके, ठीक है, अगले वीडियो में मैं बता दूंगा आपको। खासी देख लीजिए, हमने बताया ना खासी गारो जयंती है ये मेघालय में, ठीक। तो भील के बारे में भी है कुछ कुछ चीज़ें, ठीक है, ये बिल्लुअर शब्द से इनको माना जाता है, धनुषधारी अपने आप आपको मानते हैं ये, ठीक है, भील, ठीक। घूमर नृत्य इनका विशेष महत्व है। जारवा और ये सब जो सेंटिनलीज और ये सब हैं इनके बारे में याद रखिएगा, ये अंडमान निकोबार की हैं, ये सर्वाधिक आद्य जनजाति ये है, मतलब सबसे पुरानी जारवा, ठीक है, आज भी वहाँ सब वैसे ही रहते हैं एकदम, ठीक है। स्थायी निवासी ये राजी जनजाति, ठीक है, इसके बारे में याद रखिएगा। बनरौत धर्म हिंदू है, झूमिंग प्रथा का इस्तेमाल करते हैं ये लोग। टोडा, टोडा जनजाति के बारे में याद रखिएगा, यहाँ भी बहु बहु पति विवाह है। और एक जगह कहाँ बताया था मैंने, जौनसारी में बताया था ना, तो ये दोनों याद रखिएगा, ठीक है, जौनसारी और टोडा, ये दोनों में बहुपति विवाह प्रथा है।
झारखंड की कुछ प्रमुख जनजातियां हैं, इनको याद रखिएगा। बैगा, असुर, उरांव, हो, भूमिज, खरवार, खोंड, बिरहोर, सोरिया, खरिया, खरिया, ठीक, ये ध्यान रखना आप। राजस्थान की कुछ प्रमुख जनजातियां हैं, इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो भील, मीणा, सहरिया, ये गरासिया, डामोर, पटेलिया, ये सब कहाँ के हैं? राजस्थान के। ओंगे, ये भी अंडमान निकोबार के, ठीक है, तो ये याद रखना। नागा कहाँ कहाँ है, ये ध्यान रखना आप। ग्रेट अंडमानी अंडमान द्वीप में ही है। सोमपेन भी ये वहीं की है, तो ये याद रखना, ठीक है। सोमपेन हो गया, सेंटिनलीज हो गया, ग्रेट अंडमानी हो गया, जारवा हो गया, ये सब कहाँ है? ये सब अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है ये, ठीक। चांगपा ये मैंने बताया था आपको लद्दाख में, तिब्बती क्षेत्र में, ठीक है। विशेष रूप से जो कमज़ोर जनजातीय समूह हैं वो उनकी जो पीवीजीटी बोलते हैं उनको, ठीक है, पीवीजीटी, पीवीटीजी, ठीक है, टीजी ट्राइब्स ग्रुप, ठीक, ये पचहत्तर हैं टोटल, इनको बोलते हैं आदिम जनजातीय समूह पीवीटीजी, ठीक है, ये ध्यान रखना, ठीक। निवास क्षेत्र इनके अठारह राज्यों में है, ये अठारह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश में। तो इस तरीके से प्रश्न यूपीएससी में पूछा गया था कि कितनी है, तो पचहत्तर हैं, याद रखना, ठीक है। भारत के विभिन्न भाषाओं का समूह याद रखिएगा। तो यहाँ पे देखिए, भारत यूरोपीय भाषा परिवार से है, द्रविड़ समूह है और ऑस्ट्रो एशियाटिक है, ये अलग अलग उससे निकली हुई हैं। अगर पूछा जाए कि अंग्रेजी, संस्कृत, पाली, हिंदी ये सब किससे हैं, तो ये भारतीय और यूरोपीय, ठीक है, भारोपी बोलते हैं एक साथ, भारोपीय, ठीक, इस तरीके से भी बोलते हैं। तेल ये द्रविड़ वाले में ये आपको पता है कि तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़, है ना। और एस्ट्रो एशियाटिक में ये गारो, खासी और ये उधर जो उधर बोली जाती हैं खासी, संथाली, मुंडारी, ये सब, ठीक। अपवाह तंत्र पढ़ेंगे इसमें हम। अगला अपवाह तंत्र में बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं नदियों के अपवाह तंत्र से, तो याद रखिएगा इसमें जो जितने भी प्रश्न बने हैं उनको भी एक बार डिस्कस कर लेंगे, ठीक। अभी तो फिलहाल इसको आप देख लीजिए। तो अपवाह तंत्र में देखिए, अगर भारत की बात करें तो भारत में तीन प्रमुख अपवाह तंत्र हैं, जिनमें कि जैसे एक तो मतलब दो ही मान सकते हैं, एक तो हिमालयी नदियों का अपवाह तंत्र, ठीक, और एक आपके जो प्लेटू वाला है, दक्कन प्लेटू वाला जो नदियां हैं उनका प्रवाह तंत्र, अपवाह तंत्र। तो ये हिमालयी वाला हम पहले देखते हैं। हिमालयी वाले में जैसे तीन नदियां प्रमुख हैं, एक सिंधु नदी का प्रवाह तंत्र है, अपवाह तंत्र है, और एक ब्रह्मा ब्रह्मपुत्र का है, ठीक है, और एक गंगा नदी का अपवाह तंत्र है। तो देख लीजिए इसमें सबसे पहले हम सिंधु नदी का देखते हैं अपवाह तंत्र, ठीक। ये देखिए जो इसका जो सिंधु नदी के बारे में उद्गम देखिए, तिब्बत के कैलाश पर्वत श्रेणी के बोखरचू के निकट ये स्थित एक हिमनद है, ग्लेशियर है बेसिकली, वहाँ से ये निकलती है, ठीक, ये याद रखिएगा।
कि ये लद्दाख और जास्कर पर्वत श्रेणी के मध्य, लद्दाख और जास्कर के मध्य जो है ये बहती है सिंधु नदी, ठीक है। दमचाके के पास भारत में प्रवेश करती है ये और दर्दिस्तान में चिल्लड़ के पास पाकिस्तान में घुस जाती है, मतलब वहाँ से निकल के आगे चली जाती है। इसकी प्रमुख जो सहायक नदियाँ हैं वो याद रखिएगा। बाएं तरफ से जास्कर, चिनाब वगैरह मिलती हैं, दाहिने तरफ से सियोक, गिलगित, हुंजा, नुब्रा और एक दो और होंगी छोटी छोटी नदियाँ, ठीक है। मुहाना इसका अरब सागर में ये जाकर नीचे गिरती है, ठीक है, याद रखिएगा इसको। इसकी जो सहायक नदियाँ हैं उनको जरूर ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है ये, ठीक। दाएं और बाएं तट से कौन कौन से मिल रही हैं, बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। देखिए सतलज नदी देखिए, ये राकसताल मानसरोवर झील से निकलती है कैलाश पर्वत से, सिपकीला के पास से ये हिमाचल प्रदेश में मतलब भारत में प्रवेश करती है, ठीक है। इसका चिनाब नदी में बहावलपुर के पास ये आ, मिलती है जाके। और चिनाब जो है देखिए तो चिनाब ये आपका सिंधु नदी का ही एक आ, उसकी ही एक ट्रिब्यूटरीज है ये, ठीक है। और इसकी ट्रिब्यूटरीज ये है, तो ये दूस, एक दूसरे में आपस में सब कनेक्टेड है नदियाँ, ठीक है। लंबाई इसकी 1500 किलोमीटर लगभग। चिनाब के बारे में देख लीजिए, बाड़ालाचा ला दर्रे से ये आता है, ये चंद्र और भागा दो नदियाँ हैं। चिनाब का अगर बोलें तो चंद्र और भागा दो नदियों से ये मिलकर बनी हुई हैं। इसी पर देखिए बहुत सारी परियोजनाएं हैं, बहुत देसी परियोजनाएं, जिनसे कि बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे कि बगलिहार हो गया, सलाल हो गया, दुलहस्ती हो गया, ये सब महत्वपूर्ण बहुत देसी परियोजनाएं हैं। तो ये चिनाब नदी पर है। रावी नदी के बारे में याद रखिएगा, ठीक है। रावी नदी, इनका एक क्रम है आई जे सी और आर बी एस, ऐसे करके याद रखिएगा। इनका क्रम क्रम भी पूछ लेता है नदियों का। तो सबसे ऊपर इंडस, फिर झेलम, फिर चिनाब, फिर रावी, फिर ब्यास और लास्ट में सबसे नीचे जो है वो सतलज है। तो इनका क्रम याद रखिएगा, I J C R B S, ये पूछा जाता है। ये कई बार आपको नदियों का क्रम जो है वो क्रोनोलॉजी लगाने के दे देगा, भाई ऊपर उत्तर से दक्षिण बताइए या दक्षिण से उत्तर बताइए, इस तरीके से। तो उसमें आपको ये सहायता करेगा, ये मदद करेगा ये, ठीक है। झेलम नदी के बारे में देखिए, रावी का हमने देख लिया, रोहतांग दर्रे से भारत में प्रवेश करती है ये हिमाचल में, ठीक है। संगम ये चिनाब नदी में ही जाके मिल जाती है पाकिस्तान में, ठीक। तो ये याद रखिएगा। झेलम नदी के बारे में देखिए तो ये पीर पंजाल श्रेणी जो है वेरीनाग झील से निकलती है, चिनाब नदी में इसका संगम होता है। किशन गंगा परियोजना इस पे है, ये झेलम नदी पे है, याद रखिएगा। श्रीनगर इसी नदी के किनारे बसा हुआ है। अगर कोई पूछे कि श्रीनगर किस नदी के किनारे है तो झेलम नदी के किनारे है, ठीक। श्योक नदी याद रखिएगा, श्योक नदी जो है इसको मृत्यु की नदी भी बोला जाता है कारम काराकोरम क्षेत्र से। ये सिंध नदी की ये ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। जास्कर भी इसी की है, याद रखिएगा, ठीक। ये सब ध्यान रखिएगा इनमें।
सॉरी <clears throat> देखिए स्पीति भी है, तो ये सब जो है इनके नाम याद रखिएगा, ठीक है। स्पीति ये कुरजुम पर्वत श्रृंखला से निकलती है, इक्यासी में लगभग 130 किलोमीटर है, ये स्पीति घाटी के अंदर बहती है। सतलज नदी से ये किन्नौर ज़िले में हिमाचल प्रदेश में वहाँ जाके ये मिल जाती है। हमने सिंधु नदी वाला देख लिया, अभी हम गंगा नदी का जो अपवाह तंत्र है उसको देख लेते हैं फटाफट, ठीक। देखिए ये गंगा नदी जो है ये विष्णु प्रयाग में इनका इसका एक वो है, देखिए गंगा का जो प्रवाह है वो अगर देखा जाए तो शुरुआत कहाँ से होता है, कैसे शुरू होता है, कौन-कौन सी नदियाँ किधर से मिलती हैं, इस तरीके से उसका एक अलग भी मैंने वीडियो बना रखा है, हालांकि वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, उसको लगा दूंगा, वो भी देख लीजिएगा आप, ठीक। तो कहाँ पे कौन सी नदियाँ इसमें मिलती हैं तो वो याद रखिएगा। जैसे विष्णु गंगा में ये धौली गंगा, ठीक है, ये ध्यान रखना, विष्णु प्रयाग में धौली गंगा और विष्णु गंगा, पिंडार में ये अलकनंदा, ठीक है, अलकनंदा में, रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी, देवप्रयाग में ये भागीरथी। ये सारी नदियाँ किस में मिलती हैं? ये अलकनंदा में ही मिलती हैं, ठीक। तो ये ध्यान रखना आप लोग, ठीक है, वहीं से मिलते हुए चली आती हैं और फिर देवप्रयाग में आते हैं जब, तो देवप्रयाग में ये, जब देवप्रयाग में ये भागीरथी और अलकनंदा का जो मिश्रण होता है, जो मिलन होता है जो, वहीं से आगे फिर ये गंगा कहलाती हैं ये, ठीक। पहले अलग-अलग नामों से जानी जाती हैं ऊपर, लेकिन देवप्रयाग से ये आगे फिर गंगा हो जाती हैं। गंगा नदी की टोटल जो लंबाई है वो 2525 किलोमीटर है, भारत की सबसे लंबी है नदी है, ठीक। गंगोत्री हिमानी गोमुख से निकलते हैं, अन्य नाम इनका पद्मा है, अपवाह पूर्ववर्ती है, मुहाना बंगाल की खाड़ी में, हमने सिंध वाला देखा था अरब सागर में जाती हैं, लेकिन ये जो है बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती हैं, ठीक है। डेल्टा भी बनाती है, सुंदरबन जो डेल्टा है वो ब्रह्मपुत्र और ये इनके जो गंगा की जो सहायक नदियां हैं इन सब से मिल करके वो बना हुआ है, विश्व का सबसे बड़ा वो डेल्टा है, ठीक। देखिए अलकनंदा जो है, अलकनंदा में ही सब ये आके सब मिलती हैं। चमोली से ये गढ़वाल और पौड़ी गढ़वाल ज़िले से निकलती हैं। बद्रीनाथ, ठीक है, प्रमुख तटीय शहर पूछा जाता है कि बद्रीनाथ किस नदी के तट पर है, तो अलकनंदा पे है। देवप्रयाग में ये भागीरथी और अलकनंदा का संगम होता है और यहीं से जो आगे निकलती हैं वो गंगा हो जाती हैं, ठीक। मंदाकिनी नदी के बारे में याद रखिएगा कुछ कुछ, इसके जो तटीय शहर हैं वो पूछा जाता है, केदारनाथ, तो ये ध्यान रखना। रुद्रप्रयाग में ये अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम होता है, आर आर एम, ठीक है, रुद्रप्रयाग मंदाकिनी। ये चौराबाड़ी ये ताल है, वहाँ से निकलती हैं अलकनंदा नदी, ठीक, संगम होता है रुद्रप्रयाग में। केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य अपवाह होता है इनका, ठीक। तो याद रखिएगा, ये शहर याद रखिएगा, मेनली ये ज़रूर पूछा जाता है। और ये इनका जो मिलन स्थान है ये, ठीक, संगम वाला। शारदा नदी के बारे में थोड़ा सा देख लीजिए, ये मिलाम जो हिमनद है उससे निकलते हैं, ठीक है। इनका अन्य नाम जो है वो गौरी गंगा है। नेपाल और भारत की सीमा पर काली नदी ये कहा कही जाते हैं। उत्तर प्रदेश में शारदा नदी, ठीक। संगम इनका कहाँ होता है? घाघरा नदी बहराइच में, ठीक है, वहाँ पे ये आके मिल जाती हैं घाघरा नदी से, ठीक। यमुना नदी के बारे में याद रखिएगा कुछ चीज़ें। यमुनोत्री जो हिमनद है हिमानी है और इसको बंदरपुच्छ चोटी भी कहते हैं, वहीं पे उसी के पास है बेसिकली। तो संगम जो होता है गंगा नदी से कहाँ पे? प्रयागराज में। आप लोग प्रयागराज वाले तो जानते ही होंगे, हालांकि सभी को पता है कि संगम जो होता है वो प्रयागराज में ही है, ठीक। इसकी जो प्रमुख नदियां हैं वो चंबल, बेतवा और केन है, ठीक है। रामगंगा नदी भी है, ये दूधा टोली से निकलती है, ठीक है, गंगा नदी में मिलती है आगे। गंडक ये नेपाल हिमालय से निकलती हैं और गंगा नदी में सोनपुर पटना में मिल जाती हैं। सोन नदी भी आगे यहीं मिलती है। देखिए कोसी नदी के बारे में कुछ विशिष्ट तथ्य जान लीजिए। कोसी नदी के बारे में तो कहाँ कहाँ से मिलती है, इसको बिहार का शोक भी कहा जाता है क्योंकि इसका जो अपवाह है वो बड़ा ही भयानक तरीके से है, हर साल लगभग बाढ़ लेके आती है ये। गंगा नदी से कटिहार में मिलती है ये, ठीक है। उद्गम इसका गोसाई थान से है, लंबाई 720 किलोमीटर। अन्य नाम बताया मैंने कि बिहार का शोक बोलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। धाराएं कौन कौन सी हैं ये भी ध्यान रखिएगा, ये सब ध्यान पढ़ लीजिएगा एक बार, बीपीएससी वाले थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा इसको, ठीक। कौन कौन सी हैं ये विशेषताएं, वही आकस्मिक जो बाढ़ लाने के लिए प्रसिद्ध है ये, ठीक है। गोमती नदी याद रखिएगा, पता है आपको गोमती नदी के बारे में, ठीक। ये गोमती ताल फुलहर झील है, बहुत बार पूछा गया है, ये पीलीभीत में वहीं से निकलती है, ठीक है। सई, बरना, गचाई, गिरी, ये सब क्या हैं, इसकी सहायक नदियां हैं। इसका जो संगम होता है गंगा नदी में मिलती हैं वो गाजीपुर उत्तर प्रदेश में जाके, ठीक है, गाजीपुर में जाके मिलती हैं। सोन नदी अमरकंटक पर पठार से निकलती हैं ये, ठीक है, सोन नदी, और सीधे गंगा में मिलती है। ये ध्यान रखिएगा, जमुना में नहीं मिलती है, गंगा में मिलती है यहाँ के सोन नदी, ठीक। इसका जो बेसिन है वो इन राज्यों में फैला हुआ है। सहायक नदियाँ रिहंद हैं, उत्तरी कोयल हैं, ये दोनों हैं, ठीक है। और पटना के पास मैंने बताया था ना, वहीं पे इनका जो है वहीं पे जाके ये मिलती हैं। अब आगे हम जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम ब्रह्मपुत्र नदी का अपवाह तंत्र पढ़ेंगे। हमने सिंधु वाला पढ़ लिया, हमने गंगा वाला पढ़ लिया, अब हम आगे ब्रह्मपुत्र वाला पढ़ेंगे, ठीक है। यारलुंग जांगबो नदी को भारत में ब्रह्मपुत्र नाम से जाना जाता है। सिक्किम स्थित जो खांगचुंग छो हिमनदी झील है, छोम्बोछू नदी के नाम से ये उद्गमित होती है, तो ये तीस्ता नदी, ठीक है, याद रखिएगा। आगे हम पढ़ेंगे इसमें बेसिकली जो अगला वीडियो आएगा उसमें हम ब्रह्मपुत्र नदी अपवाह तंत्र के बारे में पूरा हम जानकारी लेंगे, ठीक है। I hope कि ये वीडियो ठीक लगा होगा, अच्छा लगा होगा आपको, तो इसको लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। बहुत सारे वीडियोस पड़े हुए हैं, बहुत सारी प्लेलिस्ट बनी हुई हैं, आप उन सबको अभी जो समय आपका है उसमें यूज़ कीजिए, उसको, उसको उसका सदुपयोग कीजिए। आप वो सारे वीडियोस देख डालिए, सारे जो प्लेलिस्ट हैं उनको देख डालिए, ठीक है। क्विक रिवीजन सीरीज़ है एक, ठीक है, ताबड़तोड़ सीरीज़ है, ठीक है। आर ओ आर ओ के मैंने बहुत सारे प्रैक्टिस सेट करवा रखे हैं, उन सबको देख डालिए यार, टाइम मत ख़राब करिए, बैठे रहिए, देखते रहिए उसको। 1.5 की स्पीड से देखिए, बहुत जल्दी जल्दी सब खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो पढ़ते रहिए, गर्मी बहुत है, हीट स्ट्रोक जो लू है ना वो भयंकर तरीके से चल रही है, तो 10 बजे 11 बजे के बाद अगर बहुत ज़्यादा अर्जेंट ना हो तो घर से ना निकलें, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं तो बीमार हो जाएंगे तो मुसीबत हो जाएगी, 10-15 दिन खिंच जाएगा फिर, ठीक है, ख़राब हो जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, बिंदास रहिए, ठीक है, जय हिंद।